हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में। देखिए, Tata Motors का जो शेयर है ये फोर एटी नाइन रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है, तकरीबन तकरीबन कह सकते हो कि चार सौ नब्बे रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और एक बड़ी खबर भी आई है Tata Motors को लेकर, जिसके बारे में जानना ज़रूरी है। एक शॉक दिया गया है एक ब्रोकरेज फर्म के द्वारा और उसी के बारे में हम डिस्कस यहाँ पर करेंगे कि भैया क्या करना चाहिए, कहाँ पर मौके हैं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Tata Motors का जो शेयर है चार सौ नब्बे रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। अगर पिछले एक महीने की अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने में Tata Motors के शेयर में डेढ़ प्रतिशत का ग्रोथ देखने को मिला है। आप देखिए, टूट गया था ये शेयर, वो भी चार सौ पचानवे रुपये से ये टूटा था, चार सौ पैंतालीस रुपये तक चला गया, लेकिन दोबारा बाउंस बैक आया। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब शेयर साढ़े पाँच सौ पे था मैंने कहा था मत खरीदना अब इसको, लेकिन जब पिछले साल या उससे पहले कोरोना काल में जब ये सिक्सटी फाइव रुपीज़ पे था तब से मेरी यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन थी और मैंने लगातार कहा था कि ट्रेडिंग नहीं इन्वेस्टमेंट करना। दो सौ पैंसठ का सौ होगा, सौ का दो सौ होगा, दो सौ का तीन सौ होगा, तीन सौ का चार सौ होगा, चार सौ का पाँच सौ भी होगा। लेकिन बहुत ही कम वक्त में अगर देखा जाए तो Tata Motors ने एक बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी थी और जब ये शेयर साढ़े पाँच सौ रुपये तक पहुंच गया था, आप देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो पैंसठ पे मेरी यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन थी, यहाँ तक मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन रही, लेकिन जैसे ही शेयर भैया पाँच सौ पचास रुपये के करीब पहुंचने के, पाँच सौ तीस रुपये के करीब पहुंच गया था और इवन अगर देखा जाए तो उस वक्त पाँच सौ पैंतालीस के करीब भी पहुंचा था ये। तब से मैंने कहा है कि अब मत खरीदना, क्योंकि मुझे लगता है कि अब ये कंसोलिडेट करेगा, अब दोबारा मौके होंगे साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर खरीदारी करने के, और ये पहुंचा भी था, था अभी साढ़े चार सौ रुपये से नीचे। और मैं अभी भी मानता हूं कि Tata Motors का जो शेयर है उसका जो बेस्ट बाइंग लेवल है मेरे हिसाब से वो साढ़े चार सौ रुपये के आसपास का है। अभी मुझे लगता है कि चार सौ नब्बे रुपये का जो लेवल है वो अभी मुझे उतना पसंद नहीं आ रहा है, उतना वर्थ नहीं लग रहा है ये। लेकिन डेफिनेटली कंपनी में पोटेंशियल है कि लॉन्ग टर्म में ये छः सौ रुपये तक भी जाएगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में कई सारे फैक्टर्स हैं जो इस कंपनी को साढ़े चार सौ रुपये तक ड्रैग कर सकते हैं, इवन कर भी चुके हैं, अभी इसी महीने ड्रैग कर चुके हैं। लेकिन अगर हम बात करने की कोशिश करें तो देखिए अभी भी जो सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज है वो अभी भी है, लेकिन लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें भी है और वो ये है कि Tata Motors जो है वो वो अब भैया सेकंड लार्जेस्ट कार मेकर बन चुकी है। उन्होंने भैया Hyundai को पीछे छोड़ दिया है, मारुति सुजुकी के बाद अब Tata Motors है दूसरी सेकंड लार्जेस्ट अगर हम बात करें व्हीकल, तो ये एक अच्छी बात है। देश की दूसरी सबसे बड़ी व्हीकल कंपनी बन चुकी है Tata Motors, और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मतलब कोई इसमें हैरानी की बात नहीं है, बड़ी बात तो है लेकिन हैरानी की बात नहीं है। कंपनी ने जिस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाई है वो वाकई में काफ़ी अच्छी है। लेकिन दूसरी ओर अगर हम देखें तो एक नेगेटिव खबर भी आई है।
सीएलएसए ने, जो काफ़ी बड़ी ब्रोकरेज फर्म है, इन्होंने इनकी जो रेटिंग है उनको कट डाउन किया है। पहले सीएलएसए का जो Tata Motors में प्राइस था वो चार सौ पचास रुपये का था और खरीदारी की सलाह थी, लेकिन अब सीएलएसए ने इनकी रेटिंग को डाउनग्रेड किया है और बेचने की बात कही है और चार सौ आठ रुपये का टारगेट प्राइस इन्होंने दिया हुआ है। यहां पर अगर हम बात करने जाए तो domestic passenger vehicle business over valued while JLR is behind in electrification. देखिए Tata Motors तो इलेक्ट्रिफिकेशन को काफी अच्छे से अडॉप्ट करके चल रहा है, लेकिन जेएलआर अभी भी उसमें पीछे है, जेएलआर अभी भी उसको पिकअप नहीं कर पाया है। और ये जो चार सौ आठ रुपये का इन्होंने जो प्राइस रखा है उसे कुछ पैरामीटर्स भी है। The valuation is based on one fifty rupees per share for commercial vehicle business. Tata Motors का जो कमर्शियल व्हीकल बिजनेस है उसको वैल्यू किया गया है एक सौ पचास रुपये पर शेयर के हिसाब से। जेएलआर को one fifty one rupees per share के हिसाब से वैल्यू किया गया है और नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से इनका जो डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल का जो बिजनेस है उसको यहाँ पर वैल्यू किया गया है। तो ये कुल मिला के तय भैया बनता है, ये, ये चार सौ आठ के करीब का जो प्राइस है ये कुल मिला के बनता है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो CLSA expect the sharp improvement in volume for JLR as chip shortage ease and believe the company's domestic vehicle business will post strong growth over next three years. तो देखिए सीएलएसए ने भले ही इनके टारगेट को कट किया है, बेचने की सलाह दी है, लेकिन उनका ये भी मानना है साथ साथ में कि देखिए जैसे जैसे जो चिप की शॉर्टेज है अब धीरे धीरे नहीं रहने वाली है और इसीलिए जो इनके जो वॉल्यूम्स हैं वो बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं और जो स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है वो देखने को मिल सकती है। Tata Motors डेफिनेटली मुझे ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। और अगर हम देखें तो लार्ज कैप शेयर है ये, एक लाख साठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा का देखने को मिला है, बड़ी क्वांटिटी में शेयर इसके ट्रेड हो रहे हैं। Forty six point forty one percent की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, thirteen point thirty five percent की होल्डिंग एफ आई एल्स के पास है, सिक्स पॉइंट फिफ्टी परसेंट की holding insurance company sorry mutual fund के पास है, five point ninety one insurance company. और ये सितंबर का डेटा है, दिसंबर का अभी तक आया नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी दिसंबर के डेटा भी अपडेट होंगे। तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि भैया बड़े-बड़े फंड हाउसेस ने यहाँ पर क्या गेम खेला है, किसने खरीदा है, किसने बेचा है। Tata Motors के बारे में अगर हम देखें तो बीस प्रतिशत लोग बेचने की बात कर रहे हैं और रीज़न भी सिंपल है इनका, क्योंकि देखो पाँच सौ रुपये का जो लेवल है वो मुझे लगता है कि एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है और ओमिक्रॉन के जो केसेस बढ़ रहे हैं इंडिया के साथ साथ ऑल ओवर वर्ल्ड में जिस तरीके से केसेस बढ़ना शुरू हो रहे हैं, कहीं ना कहीं सप्लाई चेन डिस्टर्ब होगी। लेकिन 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 पिछले साल वाली गिरावट आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये शेयर अब 400 पे चला जाएगा, नहीं जाएगा, 500 से चा-, से 400 पे नहीं जाएगा अभी, लेकिन 450 तक जाने के चांसेस हैं इसके अभी भी, ठीक है। 400 रुपए के नीचे नहीं जाएगा। आप अगर इतना नीचे के बॉटम फिशिंग के बारे में सोचने की कोशिश करोगे तो भैया वो होने से रहा, लेकिन 450 रुपए तक जाने के चांसेस है और वहां पर एंट्री लेने के चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे आपके। यहां पर अगर हम देखें तो, अ, इनके जो रेवेन्यू है वो थोड़े से डिक्लाइन जरूर हुए हैं, लेकिन अभी भी अच्छे रेवेन्यू मैं मानता हूँ इसको, 2.5 लाख करोड़ के रेवेन्यू है कंपनी के। कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, पिछले 3 साल से प्रॉफिट में नहीं, और इवन बहुत बड़ा लॉसेस हो रहा है इनको। लेकिन देखो कंपनी जो ट्रेड कर रही है ना Tata Motors, वो कर रही है अपने फ्यूचर प्लान्स के हिसाब से कि भैया इनके जो फ्यूचर प्लान्स है वो बहुत ही शानदार है कंपनी के। कंपनी इलेक्ट्रिफिकेशन में जिस तरीके से आगे बढ़ रही है वो वाकई में एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। आने वाला वक्त इलेक्ट्रिफिकेशन का है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है। Tata Motors गाड़ी बना रहा है, टाटा केमिकल इनके लिए बैटरी बना रहा है, टाटा पावर इनके लिए भैया इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है। सब कुछ आने वाले समय में अच्छा होने वाला है। और Tata Motors की मैं बात करूँ तो मुझे ये लॉन्ग टर्म के लिए पसंद आता है। शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि यहाँ से थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है, हल्का सा कलेक्शन, मतलब जो करेक्शन है वो आ सकता है, लेकिन जब भी वो आएगा खरीदारी के मौके बनेंगे। और मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी बोलूँगा कि हाँ मुझे लॉन्ग टर्म के लिए पसंद आता है। जब से ये सब पैंसठ रुपये का था तब से बाइंग की रिकमेंडेशन है मेरी और आगे भी रहेगी। 600 रुपये तक जाने का पोटेंशियल है, लेकिन शॉर्ट टर्म में ओमिक्रॉन की वजह से एक हल्का सा करेक्शन होगा, कोई बहुत बड़ा करेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो उस चीज़ को भी यहाँ पर याद रखिए। और 73% एनालिस्ट Tata Motors में खरीदारी करने की भी आपको सलाह दे रहे हैं। सीएलएसए का जो टारगेट है चार सौ आठ, चार सौ आठ का, मुझे लगता है कि वो इतना नीचे नहीं जाएगा, लेकिन 450 रुपये के आसपास ये जा सकता है, ऐसा मेरा मानना है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Motors के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.